जैन दोस्तों, क्या हाल है, I have a smartphone, नेया क्या है इसमें, आज केल तो ऐसी बहुत लोग चुरे, इस फोन का नाम है टेक्नो कैमोन 20 प्रीमियर 5G, ये फोन काफी जादा चर्चा में है, रीजन, इस फोन के अंदर 108 मेगा पिक्सल का अल्टरा वाइड अंगल कैमरा है, तो कहां लोग 8 मेगा पिक्सल दे रहे हैं, 12 देने का नाम नहीं ले रहे हैं, इन्होंने 108 मेगा पिक्सल लिटरावाइड दिया है, में 50 मेगा पिक्सल है, जिसके अंदर सेंसर बेस्ट OIS है, सेंसर बेस्ट OIS सबसे पहले आपने आइपोन में सुना होगा, इस फोन का वैसे को कहते हैं, बहुत अच्छा लगता है, और मिद रेंज से नीचे लोग काफी सारो ओप्शन भी आट करते हैं, जिनमें से डेफिनेटली कुछ फोन अच्छे भी है, जिनको इसका यूई पसंद आता है, लेकिन अभी ये फोन आता है, कॉम्पेटिशन में अंडर 30,000, वहा सही है, अगर फिजिकली बात करें फोन की, पीछे वेगन लेदर है, साइड का जो फ्रेम है, ये प्लास्टिक फ्रेम है, ये शाइनी और बोक्सी डिजाइन की साथ आता है, डूवल स्टीरियो स्पीकर भी दे रखा है इसके अंदर, और कन्फ्यूज मां तो ये गा मैंने ये डिफरेंट डिफरेंट नाम से आता है, अलग-अलग प्राइज में, मेरे पात जो है, ये है कैमोन ट्वेंटी प्रीमियर फाइब जी, और बैक साइड पर कुछ पैटर्न बना हुआ, कैमरा डिजाइन देख रहो आप बहुत ही अलग है, तो ये फोन को काफी अलग पह करता हूं, तो मेरा अपना उपिनियन था, इनका अपना उपिनियन था, आप अपना उपिनियन को में बताइए, उसके बाद वीडियो के स्पॉंसर है ग्यान थेरपी, देखते रहिए, नए है, सब्सक्राइब करते रहिए, इनफेक्ट डूवल पार्टनरशिप है, जी ट सबसे बड़ी बात तो यह है, इसकी जितनी फोटो मैंने अलग-अलग कंडिशन में क्लिक करी है, डेलाइट की फोटो अगर मैं दिखाता हूं, तो इसकी जो फोटो बहुत ज़्यादा इनकंसिस्टेंट है, यह फोन 28,000, 30,000 के प्राइस पॉइंट वाले फोन को टागेट करता है, फोटो बूस्टिट आती है, वो तो अट्रेक्टिव लगता है, अगर डैनमिक रेंज की बात करें, तो वो इस फोन से चैड़ो पार्ट पे उतना अच्छा डेटेल लेकर नहीं आ पाता, फेस पे कई बार अगर धूप वगारा में आप फोटो क्लिक करो, फेस पे वाली थी, कुछ वाइट आती है, कुछ थोड़ा हलका सा येलो टोन वाली होती है, तो जैसी बात है, वो फेस पे या फिर यहाँ पार्क में असर दिखना चाहिए, बट इसने पूरी फोटो को ही पीला कर दिया, ऐसा लगा अलग से येलो फिल्टर लगा के फोटो क्लिक कि अगर यही कैमरा रिजल्ट 20 जार से नीचे होते हैं, तो मैं कैमरे को अच्छा कह सकता था, अच्छी खासी दो तब भी नोजी सी फोटो आती है, और अगर आप लो लाइट में चले गए, ये फोटो मेन कैमरे से है, ये अल्टरावाइड एंगल कैमरे से, जो आती है, और साथ में जब बात करते हैं, इसके वीडियो क्वालिटी की 4K 30fps बैक कैमरा से जा सकता है, अब जैसे मेन कैमरे में इनका सेंसर OIS है, पूरा सेंसर मूव होता है, तो 4K क्वालिटी पे इसमें AIS नहीं मिलता सपोर्ट, उसके लिए 1080 पे जाना पड़ता है, ल जो इमेज प्रोसेस हुथती है, इमेज ये वीडियो बनती है ना बाद में, इतना अच्छा नोइज कंट्रोल ही नहीं कर पाता, हम अकेले नहीं आया थे कहीं सैंपल लेने, आप सोचतो, दाउनर ऑफ दे चैनल, आंके का जुआ रहे हैं, से वीडियो शूट करवाएंगे, आज रातों धाईवे से भी देखना, ये प्लान है नहीं गाता हमारा नहीं, तो एक किस साब से इमेज प्रोसेसिंग कर रहे है, किस साब से इनका सेंसर शेफ्ट वाइस काम कर रहा, नोट शेवर, और जो 32 मेजा पिक्सल की सेलफी दे रखी है, उसकी फोटो अगर अच्छी लाइट केंडिशन हो, तो अच्छी आ रही है, आर्टीफिशल लाइट में मैं डीसन टाइप बोलूँगा, एंड वीडियो क् टोरेज मिलता है 512GB सीधा, काफी अच्छी बाद है, स्टोरेज टाइप तो मुझे मिला नहीं, डीटेल में, लेकिन जब इस अप्लिकेशन से स्पीड टेस्ट करने ही कोशिश की, तो स्कोर देखके लग रहा है कि यह पर 3.1 हो सकता है, और जब फोन को कैजूली यूज कर विडियो भी अराम से प्ले करता है, बिना किसी जीटर के, हाले कि Netflix में HDR नहीं करता, लेकिन यह मैंने बहुत सारे फोन में देखा, ऐसा नहीं, सिर्फ इसी ब्रैंड में, इन डिस्प्ले फिंगर पिंपिंच स्कैनर भी दिया हुआ है, सौफ्टर की बात करें तो इसके अं आपको पसंद आता है कि नहीं, तो यहां पर मैं opinion की बात करूँ, तो simple सी बात है, ज्यादा इसमें सोचना ही नहीं है, कि हाँ वाई under 30,000 इसका camera definitely इतना अच्छा नहीं है, और इस rate में हमें हर brand की तरफ से option मिलने शुरू हो जाते, एक time था जब 20 जा से नीचे market काफी strong थी अभी 30 जा से नीचे वह इची shift हो चुकी है, कोई brand better software दे रहा, कोई better camera दे रहा, कोई better update दे रहा, तो overall combination कई सारे phone में मिलता है, तो यह कह सकता है कि अभी टेक्नो इन्फिनिक्स को 20 जा से नीचे काफी strong option देते हैं, लेगिन जब 30,000 रुपे की बात आती है, तो software update से लेकर camera पर आप स्पेशल इनको बहुत काम करना पड़ेगा, इस phone का सबसे weakest point camera हो जाता है, जो की सबसे strong point दिखाया जारता, तो वही मैंने test करने कोशी कर जिस वीडियो में, अगर आप चाते future में कुछ होग टेक्नो इन्फिनिक्स से phone की वीडियो की बात करू, तो आप comment section बताना, बागे आपको कैसे लगा ये phone, comment करके बताना, I hope वीडियो प्रसंद आगे, वीडियो प्रसंद आगे, तो लाइक से subscribe करना, मैं मिलता आप से अगली वीडियो में,